Hello everyone, my name is Gaurav, welcome to WsCube Tech. WsCube Tech में आप सबका स्वागत है। आज के इस पर्टिकुलर वीडियो लेक्चर्स के अंदर हम बात करने वाले हैं touch push button के बारे में। यहाँ पर देखिए, touch push button के अंदर मैं बात करूं यहाँ पर, तो हम यहाँ पर बहुत सारे आइकन्स को देख चुके हैं। आज के इस वीडियो लेक्चर्स के अंदर हम Show Window को देखने वाले हैं कि Show Window क्या होता है, किस तरह से ये वर्क किया जा सकता है, इन सभी चीजों के बारे में आज हम समझने वाले हैं। देखिए, मैं बात करना चाहूँ शो विंडोज के बारे में, तो Show Window का जो आइकन है आपके पास, या Show Window का जो ऑप्शन है आपके पास, यहाँ पर आपके पास विंडो को दिखाने के लिए यूज किया जाता है। मतलब आप यहाँ पर क्या कर रहे हैं, देखिए जब भी आप यहाँ पर मल्टीपल विंडो बना रहे हैं, मल्टीपल विंडो मतलब आपने एक विंडो बनाई, उसके अंदर आपका प्रोजेक्ट वर्क पूरा नहीं हो रहा है, तो आप दूसरी विंडो के अंदर बना रहे हैं, दूसरी विंडो के बाद आप तीसरी विंडो बना रहे हैं, या फिर आपने क्या कर रखा है, आपका जो प्लांट है उस प्लांट को आपने क्या कर रखा है, अलग अलग विंडोज के अंदर कन्वर्ट कर रखा है। जस्ट लाइक मैं बात करना चाहूँ, आपका एक प्लांट है, जस्ट लाइक आपके पास वाटर फिलिंग प्लांट्स है। वाटर फिलिंग प्लांट्स के अंदर बात करें तो प्लांट के अंदर आपके पास क्या होता है, देखिए एक तो बोतल मैन्युफैक्चरिंग होता है जहां पर आपके जो प्लास्टिक की बोतल्स होती है वो तैयार होती है। सेकंड चीज की बात करें तो उस बॉटल के अंदर कौन सा लिक्विड फिल करना है उसका एक आपके पास यहाँ पर क्या होता है, प्लांट होता है। फिर उसके बाद में क्या होता है, बॉटल का पैकेजिंग का प्लांट होता है। तो कुल मिला के बात करें, यदि आप कोई बॉटल फिलिंग प्लांट बना रहे हैं, यस, तो उस पूरे प्लांट के अंदर आपके पास तीन तरह के अलग अलग प्रोसेस हो रहे होते हैं। अब देखिए तीनों के अलग अलग प्रोसेस को दिखाने के लिए आप क्या करते हैं, तीनों का अलग अलग विंडोज बनाते हैं। मतलब आपने जो SCADA सॉफ्टवेयर डिजाइन किया है, एक ही SCADA के अंदर आप क्या करते हैं, उन तीनों को दिखाने के लिए आप क्या करते हैं, तीन अलग अलग विंडोज बना रहे हैं। अब तीनों को अलग अलग विंडो को आप क्या करना है, इंटरलिंक करना है, या फिर मैं बात करूं आपको वन विंडो से दूसरी विंडो में जाना है, दूसरी से तीसरी, तीसरी से फर्स्ट, वापस इस तरह से रोटेट करते हुए विंडो को शिफ्टिंग करनी है। तो उसके लिए आप क्या करते हैं, Show Window का यूज करते हैं। Show Window कैसे वर्क करता है इसको हम समझते हैं यहाँ पर SCADA सॉफ्टवेयर के अंदर। तो चलते हैं SCADA सॉफ्टवेयर में और देखते हैं किस तरह से वर्क करता है। तो अभी हम SCADA सॉफ्टवेयर में आ चुके हैं। अब यहाँ पे Show Window कैसे वर्क करता है उसको जरा समझते हैं। तो देखिए अभी मैं यहाँ पे देखिए क्यू वाला जो आपके पास यहाँ पे विंडोज है, इसको यहाँ पे मैं करता हूँ डिलीट कर देता हूँ। क्लियर? तो मैंने इसको कर दिया है डिलीट, क्योंकि हम यहाँ पर नए तरीके से नए विंडोज बनाएंगे, तीन चार और विंडोज बनाएंगे ताकि आपको समझ आ सके। तो मैंने फर्स्ट विंडो बनाया और इसका नाम मैंने दे दिया capital F one. Clear? And यहाँ पे देखिए लोकेशन को सेट कर देता हूँ जीरो, देन यहाँ पे भी लोकेशन को कर देता हूँ जीरो, देन मैंने यहाँ पे ओके कर दिया। तो आपके ये जो फर्स्ट विंडो है वो तैयार हो चुकी है। अब देखिए फर्स्ट विंडो के अंदर बात करें तो फर्स्ट विंडो के अंदर आप कुछ भी चीज बना सकते हैं। जस्ट लाइक मैं आपको समझाने के लिए यहाँ पे कर रहा हूँ, एक बॉक्स बना रहा हूँ और यहाँ पे एक काम करते हैं, इसको डिलीट कर देते हैं एंड प्लांट से रिलेटेड कुछ चीजें ले लेते हैं। तो उसके लिए मैं आपको सिंबल फैक्ट्री में ले चलता हूँ और सिंबल फैक्ट्री में जाके ऑफ कर देता हूँ। और यहाँ पे मैं क्या कर रहा हूँ, थोड़ा सा कुछ प्लांट से रिलेटेड ले लेते हैं। जस्ट लाइक मैं मशीनरी ले लेता हूँ यहाँ पर, तो यहाँ पे व्हीकल्स डाल देते हैं जस्ट लाइक इस तरह का। ओके, तो मैंने ये आपका जो फर्स्ट विंडो है उसके अंदर इस तरह का एक व्हीकल्स डाल रखा है। उसके बाद देखिए मैं एक और विंडो बनाता हूँ जिसका मैंने नाम दे दिया है यहाँ पर एफ टू नाम दिया है। देन मैंने यहाँ पे कर दिया है ओके। ये मेरा एफ टू विंडो हो चुका है। इस एफ टू विंडो को क्लिक करते हैं और एफ टू विंडो को क्लिक करने के बाद हम इसको क्लिक करके सिंबल्स फैक्ट्री में चलते हैं और सिंबल्स फैक्ट्री में चलने के बाद जस्ट लाइक मैंने यहाँ पे दे दिया है।
आपके पास बात करें यहाँ पर मोटर्स दे देते हैं, क्लियर। तो मैंने यहाँ पे एक मोटर्स ली, क्लिक किया एंड देन ओके कर दिया। अभी मैं क्या कर रहा हूँ, केवल मल्टीपल विंडो क्रिएट करके बता रहा हूँ कि मल्टीपल विंडो कैसे क्रिएट करते हैं, और उसके बाद हम देखेंगे विंडो को जो शिफ्टिंग है वो कैसे करते हैं यहाँ पर। तो देखिए हमारा जो F2 है, अब मैं दे रहा हूँ F3, देन मैंने ओके किया यहाँ पर, मेरी तीसरी विंडो तैयार हो चुकी है। एंड थर्ड विंडो के अंदर मैं बात करूँ यहाँ पर, तो मैं एक काम करता हूँ, मेरी जो लाइट है उसको ले लेता हूँ क्लिक करके, देन ओके प्रेस किया। एंड यहाँ पे इस लाइट को ऑन ऑफ करने के लिए मुझे स्विच चाहिए, तो मैंने स्विच को लिया एंड यहाँ पे फिक्सचर स्विच को लेके मैंने यहाँ पे क्लिक कर दिया, क्लियर। तो मैंने ये सब बना दिया। अब देखिए मेरे पास जो फर्स्ट विंडो है, सेकंड विंडो है, थर्ड विंडो है, ये कैसे वर्क करेगा और किस तरह से हम इसको स्विच कर सकते हैं। देखिए यदि मैं इसको रन टाइम के ऊपर क्लिक करता हूँ तो रन टाइम के ऊपर मेरी जो F3 विंडो है वो दिखेगी, क्योंकि मैंने लास्ट टाइम जो वर्क किया था वो F3 विंडो है। अब मुझे F3 से F1 में जाना है और F1 से F2 में जाना है। यस, एक तो तरीका है आप यहाँ पे फाइल में जाएं, ओपन विंडो के ऊपर क्लिक करें, आपको F1 के ऊपर क्लिक करना है, देन ओके करना है, तो आपका F1 विंडो खुल जाएगा। सिंपल सी बात करें यहाँ पर, देखिए ओपन विंडो करेंगे, यहाँ पे क्लिक करेंगे F2 के ऊपर तो F2 विंडो खुल जाएगा। देखिए आप यहाँ पर लेफ्ट कॉर्नर पे भी देख सकते हैं कि आपके पास उसका नेम लिखा रहा है, कौन सी विंडो यहाँ पर ओपन हो रही है। एक तो तरीका यह है जिसके थ्रू जा सकते हैं। अब आप चाह रहे हैं कि आप यहाँ पर बार बार फाइल के ओपन विंडो के ऊपर जाके क्लिक नहीं करके ओपन करना चाहते, आपके पास यहाँ पर एक स्विच होना चाहिए। उस स्विच को जैसे ही प्रेस करें आपकी जो विंडो है वो ऑटोमेटिकली होनी चाहिए, शिफ्ट होनी चाहिए, या फिर बात करें चेंजेस होने चाहिए। तो अब ये कैसे कर सकते हैं जरा इसको समझते हैं यहाँ पर। तो मैं डेवलपमेंट में चलता हूँ, देखिए मैं F1 विंडो में चलता हूँ वापस, तो मेरा ये F1 विंडो है, यहाँ F1 विंडो के अंदर काम चल रहा है। अब इसके अंदर कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं जरा समझते हैं यहाँ पर। तो उसके लिए हम क्या कर रहे हैं, सबसे पहले बटन लेते हैं। जस्ट लाइक मैंने यहाँ पे बटन ले लिया यहाँ पर, और बटन को मैंने यहाँ पे शो कर दिया, क्लियर। अब देखिए बटन के ऊपर लिखा है टेक्स्ट, मैं जो यहाँ पर टेक्स्ट को नहीं रखना है, मैं इसकी जगह कुछ और ले लेता हूँ। जस्ट लाइक मैं यहाँ पे टेक्स्ट के ऊपर क्लिक कर रहा हूँ और यहाँ पे दे रहा हूँ कंट्रोल एल, ताकि यहाँ पे ये टेक्स्ट है उसको चेंज कर सकूँ। अब यहाँ पे देखिए टेक्स्ट के अंदर हम इसका बटन किस चीज के लिए बना रहे हैं उसको समझाना पड़ेगा। तो मैं यहाँ पर कह रहा है F1 विंडो है, इस विंडो से F2 विंडो के अंदर जाना चाहता हूँ, तो मैंने यहाँ पे नेम दे दिया, मैं F2 विंडो के लिए ये बना रहा हूँ बटन। आप कुछ और भी लिख सकते हैं, अपनी जो टेक्स्ट है उसकी रिक्वायरमेंट लिख सकते हैं। जस्ट लाइक आप यहाँ पर कुछ और लिख सकते हैं, जैसे ऑन ऑफ बटन हो गया आपके पास, यहाँ पर विंडो क्लोजिंग बटन हो गए, यहाँ पर कुछ भी लिख सकते हैं आप यहाँ पर। तो मैंने जस्ट यहाँ पर F2 बटन दे दिया। अब इसके अंदर फंक्शनैलिटी कैसे डालनी है वो मैं आपको समझाने जा रहा हूँ यहाँ पर। तो जैसे ही आप यहाँ पर डबल क्लिक करेंगे तो आपके पास देखिए नीचे की तरफ आपके पास एनिमेशन विंडो के अंदर टच पुश बटन दिखेगा। टच पुश बटन के अंदर Show Window आपको दिख रहा होगा। Show Window के ऊपर क्लिक करेंगे, अब आपसे ये पूछेगा कि आप इसके थ्रू कौन सा विंडो देखना चाहेंगे। तो मैंने यहाँ पर देखिए ये बटन F2 के लिए बनाया है, तो मैंने F2 के ऊपर क्लिक किया, देन मैंने ओके कर दिया, क्लियर। फिर मैंने क्या कर दिया, यहाँ पर ओके कर दिया। तो ये जो बटन है वो मोटो मेरे को ऑटोमेटिकली क्या ले जाएगा, यहाँ पर बात करें F2 के अंदर क्लिक कर देगा, क्लियर। अब मैं control C and control V करके एक और बना लेता हूँ यहाँ पर, ओके। तो ये मेरा बन गया है यहाँ पर अगला बटन, और मैं इसके लिए यहाँ पे कंट्रोल एल करके इसको मैं बना देता हूँ F3 के लिए, क्लियर। मैंने इसको F3 के लिए डिफाइन कर लिया और इसके ऊपर डबल क्लिक करूंगा, विंडो शो के ऊपर क्लिक करूंगा और इसको चेंज करके मैंने F3 के ऊपर क्लिक कर दिया और F2 के ऊपर हटा दिया मैंने यहाँ पर, क्लियर। ये जो बटन है मुझे क्या दिखाएगा, यहाँ पर F3 दिखाएगा। देन मैंने यहाँ पे ओके किया, देन मैंने ओके कर दिया, क्लियर हो गया यहाँ पर। अब जरा समझते हैं ये कैसे वर्क करता है। यस, मैंने F2 और F3 के लिए विंडोज के लिए बटन बना दिया।
अब मैं चलता हूँ रन टाइम के ऊपर। रन टाइम के ऊपर आ चुका हूँ। अब देखिए मैं आपके पास ओपन विंडो के अंदर आपके पास यहाँ पर F1 window के अंदर हमने फंक्शनैलिटी डाली थी, तो मैं F1 को खोल देता हूँ। तो माना कि आपका जो यहाँ पे जो फर्स्ट विंडो है वो आपके पास कुछ इस तरह से बनाएगा F1 के ऊपर। क्लियर। अब ये F1 पे बन गया। अब यहाँ से आपको शिफ्ट करना है। एक तो मैंने तरीका बताया कि आप ओपन विंडो करके आप यहाँ पर डायरेक्टली शिफ्ट कर सकते हैं अपने विंडो को। अब मैं दूसरा तरीका यहाँ पे बता रहा हूँ, जैसे कि मैंने ये बटन बनाया है, इस बटन को मैंने क्या बताया है कि ये जो बटन है मेरे पास यहाँ पर क्या होना चाहिए, विंडो शिफ्ट करना चाहिए, F2 के ऊपर शिफ्ट होना चाहिए। तो मैंने इसके ऊपर क्लिक करूंगा, देखिए ऑटोमेटिकली F2 आ चुका है। क्लियर हो गया होगा, यहाँ पर F2 आ चुका है। अब मुझे F2 से F1 में जाना है तो मुझे फिर से यहाँ पे बटन देना पड़ेगा, लेकिन अभी हमने यहाँ पे कोई बटन नहीं दिया है तो हम इसको चेंजेस नहीं कर सकते। तो मैं वापस आपको दिखाने के लिए शो ओपन विंडो खोलूंगा एंड then F1 को ओपन करूंगा। अब देखिए मुझे F3 के अंदर जाना है तो मैं जस्ट इसके ऊपर प्रेस करूंगा, प्रेस करते हुए मेरी जो F3 window है वो मुझे दिखने लग जाएगी। I think clear समझ में आ गया होगा किस तरह से आप विंडो को स्विच कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ पे चले, यहाँ पर वापस चलते हैं। देखिए F1 के अंदर मैंने यहाँ पे दो स्विच बना दिए। अब मैंने यहाँ पे फिर से F2 के ऊपर चलता हूँ और यहाँ पे फिर से मैं क्या करता हूँ, दो स्विच बना देता हूँ। जस्ट लाइक मैंने यहाँ पे एक बनाया और दूसरा एक यहाँ पे और बना दिया। क्लियर, ये दोनों स्विच बना दिए। अब मैंने यहाँ पे देखिए इसके ऊपर कंट्रोल एल किया और ये मुझे कहाँ पे ले जाना चाहिए, F1 के अंदर ले जाना चाहिए। तो मैंने F1 दे दिया मैंने इसका नाम, देन मैंने ओके किया। इसके ऊपर डबल क्लिक करूंगा और यहाँ पे Show Window के ऊपर क्लिक करूंगा और इसको F1 के ऊपर करूंगा, F3 से हटा दूंगा। देन मैंने यहाँ पे ओके कर दिया, देन मैंने ओके कर दिया। तो ये मुझे कहाँ ले जाएगा, F1 के ऊपर ले जाएगा। इसके ऊपर बात करें यहाँ पर तो इसके पहले यहाँ पर इसका नेम चेंज कर देते हैं और ये मुझे कहाँ ले जाना चाहिए, कैपिटल F3 के ऊपर ले जाना चाहिए यहाँ पर। देन मैंने ओके कर दिया। ये मैंने इसका नेम बनाया, आप नेम कुछ भी डाल सकते हैं, जस्ट लाइक कुछ भी आप ओपन क्लोज एडजस्ट वगैरह कुछ डाल सकते हैं। और ये मेरा F3 के ऊपर दिखाना चाहिए और किसी को नहीं दिखाना चाहिए। देन मैंने ओके कर दिया। क्लियर। अब मैं चलता हूँ F3 के ऊपर। देखिए F3 पर आ गया और यहाँ पे मैंने दो बटन बना दिए, फर्स्ट बटन, देन मैंने यहाँ पर सेकंड बटन बना दिए। इसके लिए बात करें, देखिए कंट्रोल एल दिया है यहाँ पर और ये मेरे पास कहाँ जाना चाहिए, बेसिकली बात करें F3 के ऊपर है तो F1 में जाएंगे हम यहाँ पर। एक तो यहाँ पे क्लिक किया, Show Window के ऊपर क्लिक किया, आप यहाँ पर F1 में जाना चाहते हैं F1 दिया, देन मैंने ओके किया, देन मैंने ओके किया। क्लियर। इसके ऊपर बात करें, मैंने कंट्रोल एल किया, इसको हटा देते हैं, देन मैंने यहाँ पर F2 के ऊपर क्लिक कर दिया क्योंकि F3 के ऊपर विंडो पे है तो F2 मुझे यहाँ शो होना चाहिए। क्लियर। देन मैंने क्लिक किया, Show Window की प्रॉपर्टी डाली यहाँ पर एंड then F2 के ऊपर क्लिक करके देन मैंने क्या किया, ओके कर दिया एंड ओके कर दिया। क्लियर। तो इस तरह से मैंने सारे विंडोज बना दिए। क्लियर। अब देखिए यहाँ पे मैं चलता हूँ रन टाइम के ऊपर, पहले इसके जो विंडोज है इसको क्लोज कर देते हैं और चलते हैं रन टाइम के ऊपर। देखिए रन टाइम के ऊपर आ चुके हैं। अभी मेरा जो Show Window कौन सा है, F3 है। अब मैं यहाँ पर ओपन के ऊपर क्लिक नहीं करूंगा और तो भी मैं यहाँ पे वन विंडो से दूसरी विंडो, दूसरी से तीसरी विंडो, इस तरह से विंडो शिफ्ट करता रहूंगा। देखिए कैसे कर सकते हैं, जरा बात करें यहाँ पर। देखिए मैंने F1 के ऊपर प्रेस किया, F1 विंडो आ चुकी है। आप यहाँ पर देख भी सकते हैं कि यहाँ पर F1 लिखा हुआ है। क्लियर। ओके। अब जरा बात करें, देखिए मेरे को F2 में जाना है, F2 में चला गया, फिर मुझे F3 में जाना है, F3 में चला गया, F2 में जाना है, F2 में चले गए, F1 में जाना है, F1 में चले गए, डायरेक्ट F3 में जाना है, F3 में आ चुके हैं। क्लियर। अच्छा देखिए यहाँ पर इस तरह से आप यहाँ पर क्या कर रहे हैं, विंडो को शिफ्टिंग कर पा रहे हैं। देखिए F1, F2, F3 में जाना है, F3 में आ चुके हैं, F1 में जा चुके हैं, F2 में जा चुके हैं। इस तरह से अपनी जो विंडोज है उसे चेंज कर सकते हैं। अब देखिए इसका जो यूजेस है वो कहाँ कहाँ हो सकता है, मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पर जब भी आप यहाँ पर मल्टीपल प्रोजेक्ट बना रहे हैं, किसी मल्टीपल प्लांट्स के लिए बना रहे हैं यहाँ पर, या फिर कोई सिंपल सा प्रोजेक्ट भी बना रहे हैं, उस सिंपल से प्रोजेक्ट के अंदर आप यहाँ पर एक एंट्री विंडो बना सकते हैं। एंट्री विंडो मतलब यहाँ पे बात करूं कि आपके पास कोई यहाँ पर जो पर्सन होगा वो एंट्री करेगा, एंट्री करने के बाद वो आपसे पूछेगा कि आप यहाँ पर कौन सी विंडो के अंदर जाना चाहेंगे। जस्ट लाइक मैं मान लेता हूँ आपके पास प्लांट के अंदर आपके पास एक कोई वर्कर्स है, वो आया यहाँ पर वर्क करने के लिए SCADA के अंदर, आपने बोला कि उसको SCADA के लिए वर्क करना है, उसको आपने बोल दिया कि केवल आप एक फंक्शन के ऊपर वर्क कर सकते हैं, दूसरे फंक्शन के ऊपर आपको वर्क नहीं करना है। तो आप बोलेंगे सर आप केवल F1 के ऊपर वर्क कीजिए, आपका ये वाला विंडो ओपन विंडो होगा यहाँ पर, तो आप केवल F1 के ऊपर वर्क कीजिए, तो वो F1 को प्रेस करेगा और F1 के अंदर जितना भी फंक्शनैलिटी होगा वो उसी के ऊपर वर्क करेगा, वो दूसरे और फंक्शन के अंदर नहीं जा पाएगा। क्लियर। और यदि आप यहाँ पर वन फंक्शन टू दूसरे फंक्शन में जाना चाहते हैं तो यहाँ पर आपके पास स्विच है, उन स्विच को आप परमिशन के थ्रू भी भेज सकते हैं। यहाँ पर पासवर्ड भी लगते हैं इस स्विच के ऊपर, वो कैसे लगते हैं हम हमारे आगे आने वाले वीडियो लेक्चर्स के अंदर समझेंगे कि इन स्विच के ऊपर आप पासवर्ड कैसे दे सकते हैं, कि उस पासवर्ड के अकॉर्डिंग ही आपका जो विंडो है वो ओपन हो पाएगा और विंडो स्विच हो पाएगा। ये सारी चीजें देखेंगे। क्लियर। तो आज के वीडियो लेक्चर्स के अंदर हमने पर्टिकुलरली देखा कि आपके पास ये जो Show Window होता है ये किस तरह से वर्क करता है और किस तरह से यहाँ पे काम लिया जा सकता है। क्लियर हो गया होगा यहाँ पर किस तरह से काम करते हैं इसका। ओके, तो अब हम मिलते हैं हमारे अगले वीडियो लेक्चर के साथ, तब तक आप हमारे साथ बने रहिए। Thank you for watching this video.